हेलो मेरे प्यारे बच्चों, my name is Sunil Shinde, welcome to Shinde's chemistry techniques. देखो बच्चों, अभी बोर्ड पे चैप्टर का नाम देख के आप हैरान हो गए, बोला कि सर ये कैसा सॉलिड स्टेट भी चलने दूंगे वाला हूँ मैं, और अब ये ऑर्गेनिक का भी, क्योंकि कुछ बच्चों बोले सर ऑर्गेनिक कर लीजिए, ऐसा बोला, कुछ बच्चों ने ऐसा बोला है कि सर ऑर्गेनिक का भी हमको चाहिए, क्योंकि, अ, पार्ट वन के एक दो चैप्टर हमने दूसरे चैनल से देख लिया, ऐसे कुछ बोल रहे थे कुछ बच्चे। तो मैंने ठीक है फिर दोनों स्टार्ट करता फिर मैं। तो अब यहाँ से सॉलिड स्टेट भी चलेगा आपका और ये भी चलेगा, Alcohols, Phenols and Ethers, organic chemistry का भी, क्योंकि कई बच्चों का इसकी भी डिमांड थी, इसलिए मैंने कर दिया स्टार्ट। तो Alcohols, Phenols and Ethers. तो अभी आपके पोर्शन में जो है ये, ये मिक्स करके दिया हुआ है, पहले से भी अल्कोहल, फिनॉल, ईथर, इनके डेफिनेशन, फिर उनका Classification, फिर उनका नॉमेनक्लेचर, फिर उनका प्रिपरेशन, फिर उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी, फिर केमिकल प्रॉपर्टी, ऐसा उन्होंने मिक्स कर दिया है। तो मैंने क्या किया, इस चैप्टर को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, Alcohols, Phenols and Ethers, क्योंकि ऐसे मिक्सिंग करके जबलिंग होने वाला है। तो अब इसकी Classification करो, फिर इसका करो, फिर इसका करो, फिर, फिर इसका प्रिपरेशन, फिर इसका प्रिपरेशन, फिर इसका प्रिपरेशन, तो मिक्स हो जाएगा। सबसे अच्छा है अलग अलग करो ना, Alcohols, फिर Phenols और फिर बाद में ईथर्स। तो Alcohols, Phenols, Ethers में अलग अलग पढ़ने वाला हूँ आपको, तो आपका बहुत ईजी हो जाएगा, मतलब ठीक है। बुक्स में मिक्स करके दिया, सीबीएसई पैटर्न यूज़ किया उन्होंने। तो अब देखते हैं Alcohols, पहले हम स्टार्ट करने वाले इसके अंदर Alcohols, ठीक है ना, कोई घबराने की बात नहीं, आपका होगा वो, ठीक है ना। तो सॉलिड स्टेट डालूंगा, अब ये एक एक वो ऐसा करके डाल दूंगा तो दोनों चलते रहेंगे। फिर जिन बच्चों को ऑर्गेनिक वन ऑर्गेनिक पढ़े, जिनको पार्ट वन पार्ट, तो दो चैप्टर एक साथ चलते रहेंगे, ठीक है ना, बढ़िया रहेगा फिर वो। तो देखिए जरा अभी Alcohols की मैंने डेफिनेशन बनाई कैसा है। तो Alcohols जो है अभी ये अल्केन का डेरिवेटिव, मतलब कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, किसका, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, अल्केन सैचुरेटेड ही है। तो अब हम क्या करेंगे, अल्केन के एक या एक से ज्यादा हाइड्रोजन एटम किससे रिप्लेस करेंगे, corresponding number of hydroxyl group, मतलब एक हाइड्रोजन एक हाइड्रोक्सिल से, दो हाइड्रोजन दो हाइड्रोक्सिल से, तीन हाइड्रोजन तीन हाइड्रोक्सिल से, ठीक है ना। तो मतलब डेफिनेशन क्या बन के लिखा है हमने, Alcohols are the hydroxy derivatives of alkanes, means saturated hydrocarbon भी लिखा है, ऑब्टेन बाय, uh, क्या लिखा है, replacing one और मोर हाइड्रोजन एटम्स बाय किसे, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। डेफिनेशन बन गई कि नहीं? Alcohols are hydroxy derivatives of alkanes, that is saturated hydrocarbons obtained by, uh, replacing one or more, क्या है वन और मोर, यहाँ पे एक ही दिख रहा था, एक ही लिखा, वन और मोर भी हो सकता है, वन और more hydrogen atoms of alkane by hydroxyl group. देख लीजिए, इजी है। Alcohols are, Alcohols are hydroxy derivatives of alkanes obtained by replacing one or more hydrogen atoms by hydroxyl of alkane by hydroxy भी लिख सकते हैं, अगर आपको ये नहीं लिखना है इतना तो भी चलेगा, हाइड्रोजन एटम बाय इसको छोड़ सकते हैं आप, बाय हाइड्रोक्सी ग्रुप, ठीक है। डेफिनेशन अपने ऊपर रहता है, तो जितना अच्छा मैंने सिंपल सिंपल डेफिनेशन बनाने की मैं पूरी कोशिश करता हूँ, ठीक है ना।
हाँ कर लीजिए इसको नोट डाउन। ओके, अब देखते हैं Classification of Alcohols. देखिए अभी अब आपको ये करना है Classification of Alcohols. तो alcohols are classified according to the number of hydroxy group present in their molecules. मतलब कि एक मॉलिक्यूल में कितने हाइड्रोक्सी ग्रुप प्रेजेंट, उस बेसिस पे इसको हमने क्लासीफाई किया है। तो आपके बुक में शॉर्ट शॉर्ट में लिखा, मैं थोड़ा सा, अ, एक्सप्लेन करके लिख रहा हूँ, जरा थोड़ा डिटेल जा रहा हूँ, ऐसा बोल सकते हैं आप लोग, थोड़ा सा समझ में आ जाता मतलब इसमें। अच्छा, काफ़ी एक्सप्लेन करके ले रहा हूँ मैं। और नोट्स देखो, अभी नोट्स का किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं सब बोर्ड पे लिख रहा हूँ। और ऐसे क्या होता है, लिखने का टाइम भी बच जाता है। मैं इसको, अ, लिखने का जो है ना वो स्किप कर दे रहा हूँ, तो इससे क्या होता है आपका टाइम बच जाता है, ध्यान रखिए। और मतलब आपका ज़्यादा मटेरियल मिलेगा, कम टाइम में बहुत सारा मटेरियल मिल जाता है। अगर मैं डायरेक्ट एक्सप्लेन करूँ ना तो कम मटेरियल मिलेगा, आ, लेक्चर बन जाएगा आधा घंटे का, एक घंटे का बन जाएगा। तो ऐसा करके लिखा रहने से क्या होता है कि लिखने का टाइम स्किप हो जाता है, तो उससे क्या होता है आपका वीडियो, आपको ज़्यादा मटेरियल मिलता है। मतलब अगर मेरा आधा घंटे का भी लेक्चर बन रहा है, चलो बीस मिनट का बन रहा है, तो बीस मिनट का लेक्चर अगर मैं उसी को डायरेक्ट एक्सप्लेन करता हूँ वो फोर्टी फाइव मिनट्स के करीब जाता है। ध्यान रखना, डबल टाइम लगता है। तो उसके लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, उससे आपका भी बेनिफिट होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ आजकल नेट पैक बहुत जल्दी खत्म हो गया, क्योंकि सब बच्चे ऑनलाइन ही पढ़ रहे हैं नेट पैक, उसको देखते हुए हम बहुत आराम से सुकून से पढ़ा रहे हैं और छोटे-छोटे वीडियो बना रहे हैं, बड़े बड़े नहीं बना रहे। मैं, मैं जानता हूँ क्योंकि सबका प्रॉब्लम है। एक बच्चा बोल रहा था सर मेरा नेट पैक ही खत्म हो जाता है, क्या करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अभी ये नंबर ऑफ हाइड्रोक्सी ग्रुप है, इसको हमने क्लासीफाई किया मोनोहाइड्रिक, डाइहाइड्रिक, ट्राइहाइड्रिक और polyhydric. Monohydric, dihydric, trihydric and polyhydric में से हमने इसको क्लासीफाई किया हुआ है, ठीक है ना। देखो अभी मोनोहाइड्रिक नाम से, मोनो मीन्स वन, हाइड्रिक मतलब हाइड्रोक्सी ग्रुप। तो ऐसा अल्कोहल जिसमें एक हाइड्रोक्सी ग्रुप है, मतलब the alcohols containing one hydroxy group in their molecules are called monohydric alcohols, and monohydric alcohol को हम बोलते हैं Alcohols, बाकी डाई ट्राई पॉली को नहीं बोलेंगे अल्कोहल, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। जैसे आप देखो इसमें एक ही हाइड्रोक्सी ग्रुप होती है, इथिल अल्कोहल, देखो अल्कोहल है, methyl alcohol, N propyl alcohol, N butyl alcohol, सब आएगा उसी को अल्कोहल। सिर्फ मोनोहाइड्रिक अल्कोहल को ही अल्कोहल बोलते हैं, बाकी को नहीं बोलेंगे, देखेंगे, ठीक है, क्लियर है, ज़्यादा हार्ड तो नहीं है। तो ये याद रखना, they are simply called as alcohol, सिर्फ मोनोहाइड्रिक को ही अल्कोहल बोलना है, बाकी को नहीं। देखो अभी आएगा इसके एग्जाम्पल, डाई ट्राई पॉली के समझ आएँगे। तो डाइहाइड्रिक अल्कोहल अब समझ आ गया, दो hydroxy group. The alcohols containing two hydroxy group in their molecules are called dihydric alcohols. अब दो हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो they are also called as diols, और एक नाम दिया मैंने ग्लाइकॉल्स, डायोल्स और ग्लाइकॉल्स। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो हाइड्रोक्सी ग्रुप होता है वो डिफरेंट कार्बन एटम पे प्रेजेंट होता है। हाइड्रोक्सी ग्रुप प्रेजेंट है डिफरेंट कार्बन एटम थे, बताता इसका एग्जांपल करके अभी। और देखो लिखा है hydroxy group present on different carbon atom, ये सेम कार्बन पे नहीं होंगे दो, वो ऐसा होने से क्या होता है हाईली अनस्टेबल होता है कंपाउंड। आपको बताता हूँ अभी। अब देखिए मैं इसको अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, अभी वो टाइम लेता है अभी।
ऐसे इरेज करो, ये करो, टाइम चले जाता है ना सब बहुत। अब देखिए, अब मैं डाइहाइड्रिक का एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, देखो एग्जाम्पल ध्यान से, ध्यान से देख लीजिए जरा। मैं लिखा अभी C H two O H C H two O H, देखो दो ओ एच ग्रुप है लेकिन डिफरेंट कार्बन, एक कार्बन नहीं है। अगर आपने ऐसा बना दिया सी एच, यहाँ बना दिया मैंने ओ एच ओ एच ऐसा लिख दिया मैंने, तो इसमें से स्पॉन्टेनियसली वाटर निकल जाएगा। अगर एक ही कार्बन पे दो हाइड्रोक्सी ग्रुप, ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेम कार्बन पे अगर दो हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो हाईली अनस्टेबल हो जाता है, इसमें से वाटर निकल जाएगा और क्या बनेगा, क्या बचेगा अभी, एक ऑक्सीजन, दो एच है तो एच सी एच ओ, इसमें से निकल गया वाटर, ये बन जाएगा। मतलब अगर एक ही कार्बन से दो हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो या तो अल्डिहाइड बन सकता है, जैसे बन गया अल्डिहाइड, या तो कीटो बनेगा, या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक के लिए तीन चाहिए, तीन जब ओ एच होते तब बनते हैं। जैसे मान लो हटा दिया, एक और ओ एच कर दिया इसमें, एक और ओ एच ऐसा कर दिया, अब बनेगा फॉर्मिक एसिड। देखो कैसे, H C O O H, देखो एच सी ओ एच, तीन अगर हाइड्रोक्सी ग्रुप है तो कार्बोक्सी ग्रुप बनेगा, दो है तो अल्डिहाइड या कीटोन। तो अगर, अगर ब्रांच नहीं है, सब ये है ऐसा नॉन ब्रांच है तो ये अल्डिहाइड, अगर ब्रांच होता, मतलब मान लो ये एच नहीं है, ऐसा ब्रांच होता है ऐसा, देखो ये ब्रांच हो गया तो कीटोन बनेगा। अब बनेगा कीटोन, देखो R C double bond O R, ये ऐसा कीटोन, आर सी ओ आर बन रहा है ऐसा। ये थोड़ा सा बेसिक मतलब, मतलब नॉलेज होना चाहिए कि hydroxy group same carbon present नहीं होता। अगर है प्रेजेंट तो समझ लीजिए आप उसमें से वाटर अपने आप बाहर निकल जाएगा और क्या बनेगा, उससे बनेगा अल्डिहाइड या फिर कीटोन या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए तीन हाइड्रोक्सी ग्रुप चाहिए, अल्डिहाइड के लिए दो, कीटोन के लिए दो, लेकिन अल्डिहाइड के लिए नॉन ब्रांच और कीटोन के लिए ब्रांच। ये बात समझ आई? ये थोड़ा मुझे कंसेप्ट क्लियर करना था इसलिए मैं ले लिया, ठीक है। अब देखिए इसको हम क्या बोल रहे हैं, डायोल्स बोल रहे हैं या फिर क्या बोल रहे हैं, ग्लिसरॉल। देखो इसका कॉमन नेम है इथिलीन, इथिलीन ग्लाइकॉल, ऐसा बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं इसको हम लोग, इथिलीन ग्लाइकॉल, ठीक है। और इसका, इसको इसके लिए ग्लाइकॉल्स बोलते हैं, डायोल्स या फिर ग्लाइकॉल्स बोला जाता है। क्या बोलते हैं इसको, डायोल्स और ग्लाइकॉल्स, ठीक है। ये क्लियर हुआ। इसका आप आईपीसी नेम लिखेंगे तो वन टू, मतलब इथेन, मैं इसको अगर आईपीसी नेम लिखता हूँ तो इथेन, देखो अभी ई लेटर ड्रॉप नहीं होगा, इथेन वन कॉमा टू डाइऑल, ये इसका IUPAC name, ethylene glycol common name. तो जितने भी डायोल्स होते हैं उनको ग्लाइकॉल्स ही बोलते हैं, ये पॉइंट क्लियर रख लीजिए। जितने भी डायोल्स है उनको कॉमनली क्या बोलते हैं, ग्लाइकॉल्स, ग्लाइकॉल्स। फिर दो कार्बन तो इथिलीन ग्लाइकॉल, तीन है तो प्रोपिलीन ग्लाइकॉल, चार है तो ब्यूटिलीन ग्लाइकॉल। समझ आ रहा है आपको, इस टाइप से ये जाने वाला है। दो है तो इथिलीन, तीन है तो प्रोपिलीन, चार है तो ब्यूटिलीन, पांच है तो पेंटिन, फिर ग्लाइकॉल तो लगाना पड़ेगा आपको सफिक्स में। डाइहाइड्रिक अल्कोहल को हम ग्लाइकॉल्स बोलते हैं, ठीक है ना। सब लिख के दिया आपको, देख लीजिए, बिल्कुल क्लियर है, कर लो उसको नोट डाउन।
ओके, अब देखते हैं ट्राइहाइड्रिक Alcohols. अब नाम समझ आ गया, थ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स है। क्या? Three hydroxyl means alcohols containing three hydroxyl group in their molecules are called trihydric alcohol. और ट्राइहाइड्रिक अल्कोहल का और एक नाम क्या होगा, इसको ग्लिसरॉल बोलेंगे या फिर ट्रायोल्स बोलेंगे। देखो, the alcohols containing three hydroxyl group in their molecules are called trihydric alcohols and they are also called as triols और glycerol. And the hydroxy group are present on different carbon. वो तो रहेगा, अगर सेम पे रहेगा, अगर सेम पे दो है तीन है तो स्पॉन्टेनियसली डिहाइड्रेशन हो जाएगा और वाटर बाहर निकल के क्या बनाएगा, अल्डिहाइड्स, कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड बना सकता है। ठीक है, तो इसका अब ये जो एग्जांपल लिया है ग्लिसरीन है या ग्लिसरॉल, कॉमन नेम दो है इसके, ग्लिसरीन बोलते हैं इसी को, ग्लिसरॉल बोलते हैं। इधर ध्यान देना, ये बहुत काम का एग्जांपल है, ग्लिसरीन और ग्लिसरॉल। और इसका आईपीसी देखो वन टू थ्री किया तो प्रोपेन वन टू थ्री ट्रायोल, बराबर है। अब polyhydric alcohols means the alcohols containing more than three hydroxy group in their molecules are called polyhydric alcohols. इसका एक ही एग्जांपल है, सॉर्बिटॉल है। इसको हम क्या बोलेंगे, सॉर्बिटॉल। ध्यान देना जरा, सॉर्बिटॉल यहाँ लिख देता हूँ, सॉर्बिटॉल। इसका कॉमन नेम है सॉर्बिटॉल, ये इसका कॉमन नेम है। ठीक है, अब इसका आईपीसी नेम, इसको मैं ये मैंने कंडेंस करके लिखा है यहाँ पर, इसको मैंने एक्सपांड कर दिया। देखो वन और फोर फाइव और one six hydrics, one two three four five six, तो इसका आईपीसी नेम होगा one two three four five six hexa hexa hydric, hexa hydric क्या आएगा, हेक्सेन। ये इसका आईयूपीसी नेम हो सकता है, बराबर है। सॉरी ऐसा करना पड़ेगा, हेक्सेन, इसका आईपीसी नेम लिख रहे हैं ना हम लोग, तो hexane one two three four five six hexa ol, hexa ol ये होगा ऐसा, हेक्सा ऑल सॉरी, ये इसका आईपीसी नेम है। ठीक है, ऐसा बना लेना, थोड़ा अलग है ना, थोड़ा डिफिकल्ट है जरा, कुछ नहीं हो जाता है थोड़ा प्रैक्टिस करके। सॉर्बिटॉल ज़्यादातर ऐसे इसके छोटे ऐसे छोटे नाम से ज़्यादा है सॉर्बिटॉल, कहीं भी अल्कोहल आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, सॉर्बिटॉल, इथिलीन ग्लाइकॉल ऐसा आ रहा है, तो सिर्फ मोनोहाइड्रिक अल्कोहल को ही अल्कोहल बोलते हैं, फिर डाइहाइड्रिक, ट्राइहाइड्रिक और पॉलीहाइड्रिक को बोलते ही नहीं है। ये क्लियर हुआ बिल्कुल, हर एक पॉइंट क्लियर है, नोट्स है, नोट्स की टेंशन मत लो, सब नोट्स आपको मिल रहा है, सिर्फ आपको आपके रजिस्टर में लिखना है आपको बैठ के। ठीक है, चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिए फिर आप। ओके, अब देखते हैं Classification of मोनोहाइड्रिक। मोनोहाइड्रिक को हम फर्दर क्लासीफाई करेंगे। अभी देखो, अभी हमने क्या किया, Alcohols को क्लासीफाई किया on the basis of number of hydroxyl group present in their molecules, तो they are monohydric, dihydric, trihydric और पॉलीहाइड्रिक। अब मोनोहाइड्रिक का फर्दर क्लासिफिकेशन, अब देखिए यहाँ पर, तो उसका बेस क्या होता है कि जो आपका अल्काइल ग्रुप का जो हाइब्रिडाइज्ड कार्बन एटम है, S P, S P two जो भी होगा, एस पी टू और एस पी थ्री ही अपने सिलेबस में, तो उससे अटैच ओ एच ग्रुप, उस पर बेस्ड इसका क्लासिफिकेशन देखिए। The monohydric alcohols are further classified according to the hybridization of carbon atom to which the hydroxy group is attached as. अभी देखो उसको दो टाइप सिलेबस में, एक है Alcohols कंटेनिंग, देखो कार्बन एस पी थ्री है तो S carbon S P three hybridize, उससे अटैच क्या है ओ एच ग्रुप, का S P three carbon S P three hybridize और उससे अटैच ओ एच ग्रुप। तो इसमें क्या होता है कि देखो in these alcohols the O H group is attach to S P three hybridize carbon atom of an alkyl group, और उसका जनरल रिप्रेजेंटेशन है आर ओ एच, और उसका जनरल फॉर्मूला आएगा C N H two N plus one O H, ये होगा, या फिर C N H two N plus two O. इसको यूज़ करना है, एन, एन का मतलब लिखा है नंबर one two three four five six seven eight nine ten जितना लेना है। यहाँ अगर आप क्या कितना लेते, कार्बन वन लिया, कार्बन वन लिया, H two into one plus one O H, अब बना लीजिए कार्बन वन, वन को लिखते नहीं है, कितना two into one two plus one three, तो मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा एच थ्री और ओ एच, देखो C H three O H आ गया। अगर इसको यूज़ करना है, अगर मैंने इसको वन लिया, मतलब मान लो वन लिया तो यहाँ पे two into one plus two O ऐसा हो गया। अब क्या हो जाएगा carbon two into one two और टू फोर, तो C H four O H, ये ऐसा मॉलिक्यूलर है। इसको एक्सपांड कर दो, एक्स मतलब इसको अरेंज करके यही आने वाला फॉर्मूला देख लीजिए, ऐसा यूज़ करना है, देख लीजिए यहाँ पे सी एच फोर, इसमें डायरेक्ट, इससे आपको डायरेक्ट आएगा मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर जो भी है, इससे आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आएगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला से आपको बनाना पड़ेगा, यहाँ का एच एच यहाँ लाना पड़ेगा, यहाँ का एच इधर करना पड़ेगा, तो सी एच थ्री ओ एच हो गया, तो कैसा <coughs> आ जाएगा। हाँ, कर लीजिए इतना नोट डाउन। ओके, अब क्या करते हैं, Alcohols containing carbon S P three O H bond को फर्दर क्लासीफाई करेंगे, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अल्कोहल, फिर उसके बाद आपका, अ, बेंजाइलिक अल्कोहल, अरे समझ आपके, उसके बाद फिर अलाइलिक अल्कोहल, ऐसे इसको क्लासीफाई, तीन टाइप में क्लासीफाई करना। एक मैं लिख रहा हूँ, एक एक करके समझते जाते हैं। तो फर्स्ट में जो लिख रहा हूँ primary secondary and tertiary alcohol, दूसरा जो आएगा अलाइलिक अल्कोहल, तीसरा जो आएगा बेंजाइलिक, तीन है इसके अंदर। हाँ? तो प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अल्कोहल, तो मैं इसमें पहले पर इसको थोड़ा डिटेल ले रहा हूँ क्योंकि ये सब लगते हैं बीच में, जो हम पढ़ते हैं ना जो चैप्टर तब लगते हैं, उसके लिए काफ़ी डेप्थ में ले रहा हूँ मैं इसको। तो प्राइमरी Alcohols मतलब the alcohols in which the hydroxy group is attach to primary carbon, क्योंकि इसका जो क्लासिफिकेशन किस पे बेस्ड है कि, अ, हाइड्रो, हाइड्रोक्सी ग्रुप कौन से कार्बन से अटैच है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी। आपको बता चुका हूँ प्राइमरी कार्बन किसको बोलते हैं। प्राइमरी कार्बन मतलब the carbon atom which is bonded to only one other carbon atom और no other carbon atom. Secondary इसको बोलना है the carbon atom which is bonded to two other carbon atom. Tertiary किसको बोलना है the carbon atom which is bonded to three other carbon atom. चाहो तो आपको नहीं आता तो बताता हूँ। प्राइमरी कार्बन एटम, ध्यान देना, प्राइमरी किसको बोलना है the carbon atom, single carbon primary होगा, प्राइमरी को वन डिग्री से शो करते हैं, ठीक है ना। सेकेंडरी किसको बोलना है अगर आपका एक कार्बन दूसरे कार्बन अटैच है, अब ये ये प्राइमरी, क्योंकि ये एक से अटैच है, ये प्राइमरी, अब ये भी एक से अटैच है इसलिए ये प्राइमरी, प्राइमरी कौन डिग्री। अब सेकेंडरी किसको बोलेंगे, C H three C H two C H three. देखो ये मिडल कार्बन सेकेंडरी है, सेकेंडरी क्यों है, क्योंकि ये कार्बन मिडल जो कार्बन है ये दो कार्बन से अटैच है, और इसको क्या बोलेंगे, प्राइमरी, क्योंकि एक कार्बन से अटैच है, इसको प्राइमरी क्योंकि एक कार्बन से अटैच है। क्लियर। अब टर्शरी बताता आपको कैसे बोलेंगे, C H three C H three C H three H. देखो ये कार्बन एक दो तीन कार्बन, इसलिए इसको टर्शरी, आपको तीन ही लगते हैं। क्वाटनरी में क्या करना पड़ेगा, एक ऐसा कर दो, ये क्वाटनरी हो गया, क्वाटनरी मतलब फोर डिग्री। तो कार्बन तीन चार टाइप के होते हैं, primary carbon atom, secondary carbon atom, tertiary carbon atom and quaternary carbon atom, ठीक है ना। और एक बात बताया तो यहीं पर प्राइमरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन प्राइमरी, प्राइमरी कार्बन से attach hydrogen primary, secondary carbon से attach hydrogen secondary, tertiary carbon atom से अटैच हाइड्रोजन टर्शरी। क्वाटरनरी हाइड्रोजन नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे अगर सी एस लगाता तो इसके पास हाइड्रोजन ही नहीं है। तो प्राइमरी कार्बन एटम के, प्राइमरी कार्बन एटम से अटैच हाइड्रोजन प्राइमरी होगा, सेकेंडरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन सेकेंडरी होगा, टर्शरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन टर्शरी, लेकिन क्वाटरनरी हाइड्रोजन नहीं होता। ये बात क्लियर कर लीजिए आप लोग, ठीक है ना। ये थोड़ा सा मैंने बेसिक बता दिया, इलेवेंथ का लगता है करके। चलिए अब ये क्लियर हुआ आपका। तो अब क्या बोलना है, The alcohols in which the hydroxy group is attached to primary carbon atom are called primary alcohols. और उसका जनरल रिप्रेजेंटेशन होगा R C H two H. तो देखो OH ग्रुप किससे अटैच है, प्राइमरी कार्बन से अटैच, इसलिए इसको प्राइमरी अल्कोहल। ये जनरल रिप्रेजेंटेशन, आर को हटा दिया तो फंक्शनल ग्रुप, तो फंक्शन का नाम हो जाएगा प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप। और एग्जांपल देख लीजिए, OH ग्रुप कौन से कार्बन अटैच है, प्राइमरी, इसको बोलते हैं क्या, इथिल अल्कोहल। आया क्लियर। चलिए अब मैं बनाता हूँ सेकेंडरी का एग्जाम्पल, अब इसी में फटाफट कर देता हूँ एडजस्ट। अब देखिए यहाँ पर, अब हम देखते हैं यहाँ पर सेकेंडरी, सेकेंडरी देख लीजिए, अब सेकेंडरी अल्कोहल, इसको टू डिग्री से बताएंगे। Secondary alcohol means the alcohols in which the hydroxy group is attached to secondary carbon से अटैच होगा। किससे होगा वो, secondary carbon, secondary carbon atom are called secondary alcohols. इसको हम क्या लेंगे, आर कॉल्ड सेकेंडरी अल्कोहल। उसका जनरल रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा सोच लीजिए अब कैसा हो सकता है जनरल रिप्रेजेंटेशन। देख लीजिए ये एच हटाया मैंने, यहाँ पे अटैच कर दिया है एक और आर, दो आर, देखा। तो अगर सी एच ओ एच ग्रुप देखो आर टू सी एच, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ चाहो तो R two C H O H. देख लीजिए ओ एच ग्रुप कौन से कार्बन से अटैच है, सेकेंडरी। देखो ये कार्बन दो कार्बन से अटैच है, सेकेंडरी, बराबर। अब इसका फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, अभी इसका सोच लीजिए, फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप तो अब इसका फंक्शन ग्रुप में क्या करना है आपको, आर को हटा दो, दो आर हट गए तो दो वैलेंसी आ गई, तो सी एच ओ एच, तो इसको बोलते हैं सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप। क्या बोलेंगे, सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप बोलेंगे इसको हम लोग, बराबर है। और इसका एग्जाम्पल आपको जो लेना ले सकते हो, C H three C H three O H, ये देखो आइसोप्रोपिल अल्कोहल, आइसोप्रोपिल अल्कोहल, बराबर है। देख लीजिए OH ग्रुप कौन से कार्बन से, सेकेंडरी, देख रहा है सेकेंडरी क्योंकि दो कार्बन से अटैच है, देख लीजिए क्लियर है बिल्कुल, आ रहा है समझ में। सेकेंडरी अल्कोहल मतलब the alcohols in which hydroxy group is attached to secondary carbon atom are called secondary alcohols. उसका general representation R two C H O H, ठीक है ना, और उसका फंक्शन ग्रुप सी एच ओ एच मतलब सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप। और एग्जाम्पल आपको जो लेना ले सकते हो। अब देखते हैं टर्शरी अल्कोहल्स। अब अब यहाँ पे क्या करते हैं, टर्शरी अल्कोहल्स देख लीजिए, tertiary, tertiary alcohols, the alcohols in which the hydroxy group is attached to tertiary carbon atom. किससे अटैच होना चाहिए वो, tertiary carbon atom, tertiary carbon atom are called tertiary, tertiary alcohols बोलेंगे। और टर्शरी अल्कोहल का रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, आर सी, ये आर, ये आर ओ एच, दिख रहा है, मतलब R three C O H लिख सकते हो आप, चाहो तो इसको ऐसे लिख सकते हो R three C O H combine करके ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। इसका फंक्शन ग्रुप क्या होगा, ट्राइवैलेंट है, वो तीन वैलेंसी, आर आर हटा दिया, इसको लेंगे टर्शरी अल्कोहलिक ग्रुप। और एग्जाम्पल आपको जो बनाना है बना सकते हो। एग्जाम्पल मैंने लिया यहाँ पे C H three, C H three O H और सी एच थ्री, इसका नाम है टर्शरी ब्यूटिल अल्कोहल। क्या नाम है इसका, टर्शरी ब्यूटिल अल्कोहल। नॉमेनक्लेचर में अभी क्लियर हो जाएगा, अभी नॉमेनक्लेचर, इसके बाद नॉमेनक्लेचर का नंबर है टर्शरी ब्यूटिल अल्कोहल हो गया। तो एक हुआ अभी, तो alcohols containing carbon S P three O H bond का पहला पार्ट हो गया है, तो उसको हम फर्दर क्लासीफाई कर रहे हैं primary, secondary, tertiary, secondary allylic, tertiary, और थर्ड जो पार्ट होगा वो बेंजाइलिक, ठीक है। कर लीजिए इसको नोट डाउन। ओके, अब देखते हैं alcohols containing carbon S P three O H bond का third type, sorry second type allylic alcohol. पहले हमने लिया प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, दूसरा ले रहे हैं अलाइलिक अल्कोहल्स। तो अलाइलिक अल्कोहल समझना है आपको, देखो C H two double bond C H को बोलते हैं विनाइलिक, और उसके बाद अगर सी एच टू अटैच कर दिया तो अलाइलिक। देखो ये यहाँ से लेके यहाँ तक अलाइलिक कार्बन, उस अलाइलिक कार्बन से अटैच ओ एच होगा, या फिर ऐसा बोलेंगे the alcohols in which hydroxy group is attach to S P three. देखो ये carbon S P three single bond है, इसलिए एस पी थ्री, ये आपको समझ आता है क्या? अगर आपको अभी शॉर्ट में ये समझ लीजिए, एस पी थ्री किसको बोलना है, कैसे पहचाना है, एस पी टू कैसे पहचाना है, एस पी थ्री। अगर सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड से देखो अब ये कार्बन सिंगल से दो एच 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 दिख रहा है, एक दो तीन चार आएगा। अगर मैं इसको लिखता हूँ तो एच एक एच एक ऊपर आएगा, एक एच नीचे आएगा, मतलब सिंगल बॉन्ड है। सिंगल बॉन्ड रहने से एस पी थ्री होता है। तो ये देखो एस पी थ्री कार्बन है ये। तो क्या बोलेंगे, the alcohols in which hydroxy group is attached to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double bond, या फिर क्या बोलेंगे दैट इज अलाइलिक कार्बन। मैंने सब लिखा हुआ है। तो ये तीन टाइप का होता है, primary, secondary and tertiary allylic alcohol होता है। देखो the alcohols in which the hydroxy group is attached to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double bond, that is allylic carbon. देखो लिखा है मैंने, दोनों भी are called allylic alcohols and they may be primary, secondary and tertiary alcohol. अब देखो OH ग्रुप प्राइमरी कार्बन से अटैच है, उसलिए इसको लेंगे प्राइमरी अलाइलिक अल्कोहल। मतलब इसका आईपीसी नेम क्या होगा, वन, मैं अब इस हटा देता हूँ, देख लीजिए नंबरिंग यहाँ से हो गया आपका, ये फंक्शन हो गया वन टू थ्री, तो क्या आ जाएगा प्रोप, क्योंकि डबल बॉन्ड है, प्रोप टू पर डबल बॉन्ड है तो two ene one ol, one पे ऑल है, देखो वन पे ऑल है, टू पे डबल बॉन्ड है, तो टोटल कार्बन थ्री है, तो prop two ene one ol, और ये प्राइमरी अलाइलिक अल्कोहल है। अब सेकेंडरी में देखो OH ग्रुप किससे अटैच है, सेकेंडरी कार्बन से, मींस क्या लेंगे, the alcohols in which hydroxy group is attach to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double bond, हो गया कि नहीं। अब देखो अब इसका नंबरिंग ऐसे करेंगे वन टू थ्री फोर, तो थ्री पे इन है, मतलब ब्यूट चार कार्बन तो ब्यूट थ्री इन और टू ऑल, टू पे ऑल है, हो गया, ये सेकेंडरी अलाइलिक। अब ये टर्शरी, तो देखो टर्शरी कार्बन से अटैच है OH, ठीक है ना। देखो the alcohols in which hydroxy group is attached to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double, सब में वही आ रहा है, मतलब ये अलाइलिक है। और अब इसका ऐसे करेंगे वन टू थ्री फोर, ये लॉन्गेशन सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। टू पे मिथिल, तो पहले टू मिथिल, टोटल कार्बन कितनी फोर है, तो ब्यूट, और थ्री पे डबल है तो थ्री इन, और टू पे ऑल है टू ऑल, ये इसका IUPAC name, this is tertiary allylic alcohol, ठीक है ना। मतलब कि, कैसे याद रखना है कि the OH group is attached, मतलब hydroxy, the alcohol in which hydroxy group is attached to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double bond, या फिर इसको बोलेंगे अलाइलिक कार्बन। सीधा ऐसे बोल सकते हैं कि hydroxy group is attached to allylic carbon atom, तो भी चल जाता है। या फिर alcohols in which hydroxy group is attached to sp3 hybridized carbon atom next to carbon carbon double bond. Clear हो गया। ये तीन टाइप का होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। कर लीजिए नोट डाउन। ओके, अब देखते हैं Alcohols containing carbon sp3 OH bond का थर्ड टाइप बेंजाइलिक अल्कोहल। देखिए इसमें क्या होता है कि हाइड्रोक्स ग्रुप किससे अटैच है, sp3 hybridized carbon atom next to benzene ring, मतलब एरोमेटिक रिंग बोलते हैं इसको, ठीक है ना। उसको हम क्या बोलेंगे, बेंजाइलिक अल्कोहल। देख लीजिए the alcohols in which the hydroxy group is attached to uh, sp3 hybridized carbon atom next to an aromatic ring means benzene ring are called benzylic alcohol. और ये भी तीन टाइप का होता है, they may be primary, secondary and tertiary alcohols. देखो अगर आपका हाइड्रोक्सी ग्रुप प्राइमरी कार्बन से अटैच है तो प्राइमरी बेंजाइलिक अल्कोहल, इसको बोलते हैं क्या, देखो अभी इतना इसको मैं अगर हटा देता हूँ, इस ग्रुप को बोलता हूँ बेंजाइल। देखो ध्यान देना, ग्रुप को हटा दिया तो नाम क्या हो जाएगा, बेंजाइल।
अब ओ एच अटैच है अल्कोहल, बेंजाइल अल्कोहल, और इसको लेंगे क्या, फिनाइल, एक ही कार्बन तो मीथेनॉल, और ये प्राइमरी क्या है, प्राइमरी बेंजाइलिक अल्कोहल है। अब देखिए हाइड्रोक्सिल ग्रुप सेकेंडरी कार्बन से अटैच है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, सेकेंडरी बेंजाइलिक अल्कोहल। क्या बोलेंगे, सेकेंडरी बेंजाइलिक अल्कोहल। और अभी, अ, देखो अभी तो ओ एच ग्रुप किससे अटैच है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज का atom next to benzene ring, उसको बोलेंगे बेंजाइलिक। तो इसको लेंगे, अब देखो इसको OH हटाया, इसकी कितनी वैलेंसी, एक वैलेंसी, देख रहे हैं आप, दो वैलेंसी, ऐसा ऐसा बोलेंगे, दो वैलेंसी। इस, इस ग्रुप को बोलते हैं बेंजाल, क्या बोलेंगे, बेंजाल ग्रुप। और अब इसका एग्जाम्पल का नाम आएगा आपका फिना-, फिनाइल इथेनॉल हो जाएगा, फिनाइल इथेनॉल। क्लियर है। अब मैं टर्शरी का यही बना देता हूँ, इसको बोलते हैं बेंजो। देखो टर्शरी एग्जाम्पल ऐसा बनाता है, देखो ये, ये हो गया tertiary. Third example, third example बना रहा हूँ। तो देखो ये टर्शरी कार्बन से अटैच है OH, तो क्या बोलूँगा इसको मैं, टर्शरी बेंजाइलिक अल्कोहल, बराबर है। तो अब इसका नाम हो जाएगा वन, इसका अगर नंबरिंग करनी पड़ेगी, अब तीन कार्बन है ना, एक यार दो में जनरली नंबरिंग नहीं करते, ठीक है। तो अब इसका नाम हो जाएगा बेंजो अल्कोहल, कॉमन नेम हो गया, और इसका आईपीसी नेम हो जाएगा आ, कितना है, टू पर, तो two phenyl, two phenyl propane two ol, ये इसका आईयूपीसी नेम है, और ये टर्शरी बेंजाइलिक अल्कोहल है। क्लियर है, ये हो गया आपका बेंजाइलिक अल्कोहल। अब देखते हैं इसका सेकेंड टाइप, कर लीजिए इसको नोट डाउन आप। ओके, अब मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का Classification का second type, alcohols containing carbon sp2 hybridize है, देखो, और उससे अटैच OH बॉन्ड। पहले क्या था, alcohols containing carbon sp3 OH bond, अब यहाँ पर alcohols containing carbon sp2 OH bond. sp2 मतलब डबल बॉन्ड आएगा। अगर आपका सिंगल बॉन्ड रहता है, ये, ये थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, सिंगल बॉन्ड है तो अगर सिंगल बॉन्ड से अटैच है एटम्स अगर, तो वो शो करता है sp3 hybridise, ठीक है। और अगर वो डबल बॉन्ड से अटैच है, ये थोड़ा सा क्लियर करे तो आपको डबल बॉन्ड, अगर डबल बॉन्ड से अटैच है, जैसे कार्बन का डबल बॉन्ड, जो भी कार्बन ऑक्सीजन कार्बन नाइट्रोजन, तो वो हो जाएगा आपका sp2। और अगर ट्रिपल बॉन्ड से अटैच है, ट्रिपल बॉन्ड, तो sp hybridise होगा। ये थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया, आपको देख लीजिए, sp, sp2, sp3, organic में तीन लगते हैं, ठीक है ना। इनऑर्गेनिक सिर्फ एक ही चैप्टर में आता है, केमिकल बॉन्डिंग में, उसमें हाइब्रिडाइजेशन है पूरे, sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, sp3d3, ऐसा है उसके अंदर। लेकिन हम ऑर्गेनिक में तीन ही लगते हैं। ये कहीं आप अपने जो भी बताता ना ऐसा, तो इसको कहीं नोट करके रख लिया करो ऐसा आप, ठीक है ना। नोट ये काम आता है, बहुत बहुत काम के पॉइंट रहते हैं ये नोट।
ठीक है ना, नोट करके रख लीजिए इसको। तो आप देख लीजिए यहाँ पर alcohols containing carbon sp2 OH bond, मतलब समझ आ गया OH बॉन्ड किस, मतलब OH बॉन्ड किससे अटैच रहेगा, मतलब OH ग्रुप किससे अटैच रहेगा, डबल बॉन्ड वाले कार्बन से। देखो ये जो कार्बन है ये आपका sp2 हाइब्रिडाइज है, तो hydroxy group is attach to sp2 hybridise carbon atom of carbon carbon double bond. Means the alcohols in which the OH group is attached to carbon carbon double bond, that is इसको बोलते हैं विनाइल ग्रुप। अब ये भी ग्रुप समझ लीजिए थोड़ा सा, C H two double bond C H अगर ऐसा रहता है तो इसको बोलते हैं विनाइल ग्रुप। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, विनाइल ग्रुप, ध्यान देना है, या विनाइल कार्बन बोल दिया चलेगा। अब नेक्स्ट देख लीजिए C H two double bond C H C H two अगर ऐसा है तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलते हैं अलाइल ग्रुप, अलाइल ग्रुप या फिर अलाइल कार्बन। ये थोड़े से पॉइंट देखते जाइए, सब जितने भी हम आपको बताता हूँ ये सारे पॉइंट बहुत काम के हैं, काम आने वाले हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। देखो दो एक्स्ट्रा पॉइंट है यहाँ पे और आ गए आपके पास, क्लियर हुआ ना। तो अब इसमें विनाइल अल्कोहल, विनाइल ग्रुप है तो विनाइल अल्कोहल, और एक आईपीसी नेम क्या दो है तो इथ, एथ और डबल वन ईन और ol, eth ene ol, ethanol IUPAC name, common name vinyl alcohol, ठीक है। इसमें एक ही है बस, ये विनिल अल्कोहल ही है इसके अंदर है बस। मीन्स क्या होता है, alcohols in which hydroxy group is attached to carbon carbon double bond are called vinylic alcohols. Clear हो गया। तो यहाँ पे हो गया क्लासिफिकेशन कंप्लीट, और अपना आज का वीडियो मैं यहीं स्टॉप कर रहा हूँ। इतना पढ़ लीजिए और मुझे बताइए। अब सब बहुत टेंशन में हो गए तो सर ने वो सॉलिड स्टेट को छोड़ के इसको स्टार्ट कर दिया, तो उसको टेंशन मत लीजिए, वो भी चलता रहेगा, ये भी चलेगा, दोनों चलेंगे तो एक साथ साइमल्टेनियसली दोनों में ख़त्म कर दूंगा चैप्टर, घबराइए मत, ठीक है ना। अभी आगे जाके अब थोड़ी देर धीरे धीरे स्पीड बढ़ानी है, और हो सका मेरे से तो एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में ऐसे भी डाल सकता हूँ मैं, ठीक है ना। सॉलिड स्टेट मॉर्निंग मॉर्निंग डाला तो इवनिंग में अल्कोहल डाला, या फिर मॉर्निंग में अल्कोहल डाला तो इवनिंग में सॉलिड स्टेट डाला, ऐसा चलता रहेगा, हो जाएगा। अभी सात आठ लेक्चर में मैं सॉलिड स्टेट होने वाला है, सात आठ लेक्चर और लगेंगे, सॉलिड स्टेट खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए इतना पढ़ते रहिए और कमेंट्स करके बताइए कैसा लगा लेक्चर, और अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को बताइए सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है। थोड़ा अपने यहाँ के ज़रा इसके जो है ना, जो व्यूज़ बहुत कम दिख रहे हैं मेरे को, आप बढ़ाइए ज़रा, जितना बढ़ाएंगे मैं काम तो मेरा काम तो बड़ा बढ़ा लिया मैंने अपना काम, एक साथ दो दो जब बढ़ा रहा हूँ अपना तो, ठीक है ना। अब अपना भी बढ़ाइए, आप अपने दोस्तों का दायरा बढ़ाइए, दायरा बोलते हैं इसको, बढ़ाइए, ठीक है। चलिए पढ़ते रहिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। चलिए।